हेलो एवरीवन आई एम सन्नी यूर फिजिक्स टीचर वेलकम बैक टू मैं यूटूब चैनल क्रंट इलेक्ट्रिसिटी के आज के इस लेक्चर में हमें सिमेट्री प्रोब्लम्स को सोल करना सिखेंगे मतलब दो प्वाइंट के बाउट इक्यूलेंट रेजिस्टेंस फाइं सिमेट्री तो आज के इस लेक्चर में हम फोल्डिंग और मिरसमेट्री के उपर बेस्ट चार नुमेरिकल्स को सोल करेंगे तो आज के इस लेक्चर से यह पता चलेगा कि सिमेट्री प्रोब्लम्स को कैसे सोल किया जाए तो देखो दो मेथड होंगे फोल्डिंग सिमेट्री मेथड और मिरर सिमेट्री मेथड तो फर्स देखो फोल्डिंग सिमेट्री मेथड तो देखो आज के लेक्चर में मैं क्या करूंगा कि दो पॉइंट्स के बाउट equivalent resistance find out करूँगा मालो ए बी पॉइंट्स के बाउट equivalent resistance find out करूँगा ठीक है आर equivalent तो देखो folding symmetry method कब apply होगा सबसे पहली बात तो when circuit is symmetrical about a line ab वो जो ab line होगी na a और b के about equivalent resistance find out करूँगा अगर circuit ab line के बाउट symmetrical होगा तो हम फोल्डिंग symmetry method apply कर सकते हैं और यह बेश्ड किसके उपर है कि इट इस बेश्ड ओन कि मार्किंग कि पोटेंशियल कि ओन स्यमेट्रिकल कि ब्रांचिज ठीक है कि और देखो सेकंड श्मेट्रि मेथड है यह यह कब अपलाई कि या दा सकता है जब सर्किट किसके आफ आउट स्मेट्रिकल होगा वैं सर्कित इजस्यमेट्रिकल अबाउट ए लाइन प्रिपेंडिकुलर टू अबी लाइन ठीक है और यह बेस्ट किसके उपर होगा इस बेस्ट ओन सेम करंट इन स्यमेट्रिकल रजिस्टर्स ठीक है तो अब देखो विद्धी हैल्प ओफ नुमेरिकल समझेंगे हमें तो देखो फर्स्ट नुमेरिकल इसमें क्या गिवन है मेरे पास रजिस्टेंस का एक नेटवर्क है ठीक है यह कुछ ऐसे करके नेटवर्क गिवन है आइडेंटिकल रेजिस्टर्स हैं और ठीक है देखो यह एक पॉइंट है यह बिवन आइडेंटिकल रेजिस्टर्स है इस रेजिस्टर हैविंग सेम रेजिस्टेंस और ठीक है तो एबके बाउट इक्विलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना होगा तो आब देखो यह आपे कुछ सीरीज पैरल्ल कुछ समझें नहीं आ रहा है ठीक है तो देखो क्या हम इसको folding symmetry method से solve कर सकते हैं कि क्या इसके उपर folding symmetry method लागू हो सकता है तो देखो एबी लाइन देखो क्या यह circuit एबी लाइन के about symmetrical है क्या जैसा उपर वैसा ही निच्छे है आर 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 बिल्कुल तो folding symmetry तो है तो folding symmetry method को हम यह आप यूज कर सकते हैं ठीक है तो अब देखो folding symmetry method की help से मैं equivalent resistance find out करने जा रहा हूँ एब भी points के about ठीक है इसको यहाँ पे एक बार readraw कर लो ठीक है न यह कर लिया मैंने इसको यहाँ पे रिड्रो अब folding symmetry method का यूज करूँगा मैं ठीक है यह a point यह b point each register having same resistance R ठीक है तो आप देखो मालो यह c point है तो यह भी point क्या होगा c होगा क्योंकि a b के about यह circuit symmetrical है न जैसा उपर वैसा ही निच्चे ठीक है तो अगर यह c point है यह भी c point होगा मतला जो यहां का electric potential आएगा वही यहां का आएगा ठीक है और मालो यह pointed d यह जो holding symmetry method है किसके ओपर बेश्ड है marking same potential on symmetrical branches यहां का potential जो होगा वही यहां का होगा मतला अगर यह point c है तो यह भी क्या होगा c होगा ठीक है यह point मालो d हो गया तो अब देखो मां folding symmetry method apply करने जा रहा हूँ तो देखो यह resistance देखो ए c k cross है यह यह भी c k cross है यह इसका symmetrical part है इसका symmetrical part यह है इसका यह है यह resistance ए c k cross तो एक तरह से यह resistance भी c k cross होगा तो एक तरह से यह दोनों parallel में हो गए ठीक है तो folding symmetry method में क्या करना होता है जो AB line ना AB line पे जो registers आयो है resistances उनको agities बना दो सबसे पहले तो यह वड़ा resistance आर यह वड़ा आर अब यह रेजिस्टर ए c k cross यह रेजिस्टर भी a c k cross यह वड़ा इसका symmetrical part है यह रेजिस्टर c d k cross यह वड़ा रेजिस्टर भी c d k cross यह वड़ा इसका symmetrical part है यह वड़ा रेजिस्टर ची K cross यह वड़ा इसका symmetrical part है तो वो सबसे पहले करने क्या होता है? यह भी लाइन के अलोंग जो रेजिस्टेंस ही जह न उनको बना दो अब देखो यह S e k cross यह B e c k cross तो एक तरह से दोनों पैर्लेल में हो गए तो इन दोनों का equivalent resistance क्या जाएगा? यह दोनों parallel में है और RR तो equivalent resistance आ जाएगा R by 2 तो इसकी जंग है R by 2 का लगा दो ठीक है? ठीक है न? तो अब देखो एक तरह से यह और यह भी दोनों parallel में हो गए यह C d k cross यह B c d k cross तो यहाँ पे क्या लग जाएगा इन दोनों का parallel equivalent R और R का parallel equivalent क्या हो जाएगा? R by 2 यह point हो गया C और यह मेरा D ठीक है? अब देखो यह register C b k cross यह B c b k cross और यह इसका symmetrical part भी है तो एक तरह से यह दोनों parallel में हो गए तो इन दोनों का parallel equivalent क्याएगा? R और R का R by 2 तो इसकी जंगा क्या लग जाएगा? C b k cross R by 2 ठीक है? तो अब तो आप पे निकाल ही सकते हो इसको आप तो आप सोल कर रही सकते हो न? अब तो यह wheatstone bridge balanced हो गया wheatstone bridge है बिल्कुल है और balanced भी है R by 2 by R by 2 1 R by R 1 तो wheatstone bridge balanced है बिल्कुल है तो इस R by 2 को आप पे अटा सकते हो क्योंकि wheatstone bridge balanced है ठीक है? यह अटा दिया और अब देखो यह दोनों series में R by 2 R by 2 इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा? R by 2 plus R by 2 R हो जाएगा यह लगा दिया अब यह दोनों भी series में हैं इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा? R plus R 2 R ठीक है? अब यह दोनों parallel में आगे इन दोनों का parallel equivalent क्या हो जाएगा? R into 2 R by R plus 2 R 3 R तो यह आगया 2 R by 3 ठीक है? 2 R by 3 तो finally ABK about equivalent resistance आगया 2 R by 3 ABK about equivalent resistance जो कि find out करना था using folding symmetry method यह कितना है? 2 R by 3 तो एक तरह से यह मेरा answer हो गया और folding symmetry method यहांपे लगी भी क्योंकि ABK about यह circuit symmetrical है जैसा उपर वैसा ही निच्छे इसका symmetrical part यह, इसका यह, इसका यह, ठीक है? तो अब देखो, क्या इस पे mirror symmetry method लग सकता है? mirror symmetry method क्या यहां पे mirror symmetry method अपलाई कर सकता हूं? तो देखो AB line यह है, AB line के perpendicular line यह आएगी mirror symmetry method तब यह apply के जाता जब circuit किस के किस line के about symmetrical हो? AB line के perpendicular जो line है इसके about क्या symmetrical है? मतलब जैसा इस तरफ वैसा ही उस तरफ होना चाहिए जैसा left में वैसा ही right में होना चाहिए R, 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 R symmetrical है बिल्कुल तो mirror symmetry method भी मैं यह आप यह apply कर सकता हूं ठीक है? और इसको सबसे पहले यहाँ पर read draw कर लो और बिल्कुल mirror symmetry method यहाँ पर हम apply कर सकते हैं और करने जा रहे हैं ठीक है? mirror symmetry method यहाँ पर हम apply क्यों कर सकते हैं उसकी वज़े क्या है? क्योंकि यह जो मेरा circuit है symmetrical है किस line के बाउट? AB line के जो perpendicular line है उसके बाउट symmetrical है जैसा left में वैसा ही right में ठीक है? तो अब देखो यहाँ पर mirror symmetry method किसके ओपर बेश्ड है? same current in symmetrical register इसके symmetric register यह है इसका यह है R R R R R R R तो जो इस register में current होगा वही इसमें flow करेगा जो इस resistance में current flow करेगा वही इसमें जो इसमें करेगा वही इसमें ठीक है? मालनों मैंने ऐसा करके कोई बैटरी लगा दी ठीक है तो बैटरी करंट छोड़ेगी कुछ इस तरफ जाएगा कुछ इस तरफ बिल्कुल सही बात है तो जो इस रेजिस्टेंस में करंट फ्लो किया है वही इसमें करना चाहिए तो यह जो करंट का पार्ट यह डारेक्टली इसमें जाएगा ठीक है जो इसमें करंट फ्लो किया वही इसमें कर गया और जो इसमें करंट फ्लो किया वही इसमें करना चाहिए तो करंट का यह जो पार्ट था यह डारेक्टली सिदा जाएगा जो इसमें current flow किया वही इसमें करना चीए इसके स्मेट्रिकल पार्ट में current का ये part directly सिदा जाएगा तो एक तरह से देखो इस resistance में और इस resistance में कोई current flow नहीं किया तो इसका मतलब मैं इनको यहां पर अटा सकता हूं बे मतलब के लगे हुए थे ठीक है तो अब तो यह normal बन गया यह दोनों series में हो गए इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा 2R, R plus R, 2R अब यह दोनों भी series में हो गए इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा R plus R, 2R ठीक है यह दोनों भी series में हो गए इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा अब देखो यह तिनों पैरलल में होगे ठीका तो इन तिनों का पैरलल एक्विलेंट वो मालनों R1 होगा तो 1 by R1 is equal to 1 by 2R plus 1 by 2R plus 1 by 2R और यह कितना आगा 3 by 2R तो R1 कितना आगा 2R by 3 तो मतलब मैं इन तिनों के equivalent AB के बाउट के वोल एक resistance लगा सकता हूं कितने का 2R by 3 का और यह लगा दिया मैंने वो ठीक है ठीक है ठीक है ना तो using mirror symmetry method AB के बाउट equivalent resistance क्या आया 2R by 3 और using folding symmetry method वहां से भी 2R by 3 आया था सेम आना चीए आना भी चीए सेम आया और आना भी चीए ठीक है तो यहां पर folding और mirror दुन्नों symmetry method लागू हुए हैं और दुन्नों से सेम अंसर आया है और आना भी चीए ठीक है method चाहिए कुण सा भी लगा लो अंसर तो सेम आयगा ना लेकिन method तभी लगा ना अगर लगता हो ठीक है तो अब देखो सेकंड numerical सेकंड नुमेरिकल में देखो क्या गीवन है एक बड़ा complex circuit है हाँ symmetry जरूर लगेगी वहां पर यह कुछ ऐसा गीवन है ठीक है आइडेंटिकल रेजिस्टर संसारे के सारे ठीक है मतलब हर रेजिस्टर का रेजिस्टेंस सेम मिलेगा यह एपॉइंट यह बी पॉइंट हर रेजिस्टर का रेजिस्टेंस सेम है माल लो capital R है ठीक है तो यह बी के बाउट इक्विलेंट रेजिस्टेंस निकालना है कैसे निकाल यह तो बड़ा complex circuit नज़र आ रहा है कोई series पहले कुछ समझ में नहीं आ रहा लेकिन देखो क्या यहां पर कोई symmetry है सबसे पहले देखो क्या यहां पर folding symmetry है मतलब क्या मैं यहां पर folding symmetry method apply कर सकता हूं तो कब लाग होती है folding symmetry जब मेरा circuit AB line के बाउट symmetrical हो जैसा उपर वैसा ही निच्चे आर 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 इसका यह symmetrical register हो गया इसका यह आर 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 तो folding symmetry ज़रूर है यहां पर बिल्कुल है तो देखो इसका symmetrical part यह है इसका symmetrical part यह है इसका symmetrical register यह है इसका यह इसका यह तो मालनो यह C point है तो देखो इसका symmetrical register यह है तो अगर यह C है तो यह भी C point होगा मतलब जो यहां का electric potential वह यहां का हो जाएगा और मालनो यह D point है ठीक है और माल लो यह E point है तो यह भी E हो जाएगा ठीक है ना Due to folding symmetry ठीक है तो अब देखो क्या rule होता है folding symmetry method का यह जो AB line है ना AB line पे जो resistances है उनको बना लो पहले दो resistance है यह बना लिए आर आर यह वाड़ा आर और यह वाड़ा आर यह A line यह B line यह A point यह B point ठीक है यह दो resistance मैंने बढ़ा लिए अब देखो इसका symmetrical register यह है AC AC तो एक रशे दो नो पैरलेल में हो गए तो इन दो नो पैरलेल इक्विलेंट क्या आएगा R और र का R वाए टू ठीक है ना और यह मेरा C point तो इसको बूल जाओ निच्चे उपर काम करना है इसकी जंगा है इन दोनों का parallel equivalent लग गया R वाए टू ठीक है अब देखो ऐसे ही CD CD यह दोनों parallel में हो गए तो इनका parallel equivalent क्या हो जाएगा R और R का R वाए टू तो इसकी जंगा क्या लग जाएगा R वाए टू ठीक है तो अब देखो C E C E इस का स्मेट्रिकल रजिस्टर यह है ना तो इन दोनों parallel में हो गए तो इन दोनों parallel equivalent क्या जाएगा R और R का R वाए टू तो इसकी जंगा क्या लग जाएगा यहां पर उपडर R वाए टू सही है और यह मेरा E पॉइंट हो गया अब इसका स्मेट्रिकल रजिस्टर यह है D E D E दोनों parallel में हो गए तो इन दोनों प्यालल equivalent क्या हो जाएगा R और R का R वाए टू तो इसकी जंगा क्या लग जाएगा R वाए टू यह लग गया थीक है अब देखो आएसाधहे दोनों parallel में हो गए E B E.atti anti lens daily equivalent क्या हो जाएगा आर और R का R वाए टू को इसकी जंगा क्या लग जाएगा आर वाय टू। ठीक है। मैंने यहापे Folding symmetry में चल लगा दिया। तो अब क्या कुछ समझ में रहा है। आसान तो यह अब भी नहीं हुआ है। कुछ series parallel समझ में रहा नहीं रहा आच्छे से। आसान तो यह अब भी नहीं हुआ है। तो क्या आप देखो यहाँ पे mirror symmetry अप्लाई हो सकती है यह भी line के perpendicular line मैंने यह draw कर दे क्या इस line के about यह circuit symmetrical है R by 2, R by 2, R by 2, R by 2, R और R है बिल्कुल है तो यहाँ पे अब mirror symmetry अप्लाई कर दो ठीक है जो इसमें से current flow करेगा वो इसमें से symmetrical register में से same current flow करेगा ना यहीं तो mirror symmetry का base है जो इसमें से करेगा वहीं इसमें से मतला माल नो मैंने ऐसे करके एक battery लगा दी तो battery ने कुछ current चोटा कुछ part इस तरफ गया कुछ इस तरफ ठीक है यह यहां पर दो इसम चूट गया कुछ इस तरफ कुछ इस तरफ ठीक है न तो आप देखो जो current इस इस रजिस्टर में फ्लो हुआ है वही इसमें होना चाहिए इसके स्मेट्रिकल रजिस्टर में और जो इसमें हुआ है वही इसमें होना चाहिए इसमें आया करेंट जो इसमें हुआ वही इसमें होना चीह तो इसका मदली डारेक्ट ऐसे सिद्धा जाएगा ठीक है और दिस प्लस दिस यही तो जाएगा जो इसमें करण्ट वही इसमें फ्लो गया सभी बात है तो जो इसमें करण्ट है वही इसमें होना चीए तो ऐसे यह करण्ट आया तो इसको डिरेक्ट सिदा जाना पड़ेगा ठीक है न तो एक तरह से देखो यह D-point मतले हैं यहां पर अपस मिल नहीं हुए वह किवंग मिलन तो छलावा एक तरह इसे ठीक है यहां से करन्ड सिध्धा एकसे गया और यहां से ऐसे शिध्धा गया ठीक है अब तो हो गया एक यह दोनों सिरीज में कि हो गया टीक है यह लगा दिया आर का सभी बात है अब यह दोनों सीरीज में और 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 सीरीज इक्विलेंट टू आर यह लगा दिया मैंने टू आर अब यह दोणों पैडल में ओगा आर बाइट ओर आर इन दोणों का पैरलल इक्विलेंट वो क्या जाएगा आर इंटू मां आर प्लास आर बाइट टू ग moisture- स्केरeras by में 2, by में 3ry 2, तो यह आगया r स्केरeras by में 3r, तो यह आगया r y 3, तो इन दोनेDas increased by lik सही है और अब यह तिन नो सिरीज में होगे तो इन तिन नोगा सिरीज एक्विलेंट वो क्या हो जाएगा आर बाइटू प्लस आर बाइटू आर प्लस आर बाइटू आर प्लस आर प्लस आर चार आर तो चार आर बाइट तीन इन तेनों गा सिरीज एक्विलेंट चार आर बाइ तीन अब ये दोनों पैर्लेल में होगे इन दोनों का पैर्लेल एक्विलेंट क्या हो जाएगा 4R by 3 इन्टो में 2R 2R plus 4R by 3 R1 R2 by R1 plus R2 वो लगा जिया न जब दो पैर्लेल में हो तो ये कितना हो गया 8R square by 3 3 दूनी 6 प्लस 4 10 10R by 3 तो ये आगया 8R square by 10R 1R से 1R खतम दो चोके 8, 2, 5, 10 तो फाइनली 4R by 5 आगया ठीक है 4R by 5 मतलब AB के about equivalent resistance R equivalent AB जो की find out भी करना था वो आया 4R by 5 using folding symmetry method हाँ इसमें भी इसमें mirror symmetry method का भी यूज हुआ है तो R equivalent about AB ये कितना आया 4R by 5 ठीक है ये मेरा answer भी हो गया लेकिन अब इसमें ये देखेंगे कि कि क्या हम इसको दूसरे method से भी solve कर सकते हैं कहने हम मतलब क्या इसमें हम directly mirror symmetry method भी apply कर सकते हैं directly सिद्धा क्या कर सकते हैं आपे mirror symmetry method applied directly तो देखते हैं तो देखो AB line AB line के perpendicular line ही हो जाएगे क्या इस line के about ये symmetrical है जैसा left में वैसा right में अर आर , ये आर ये आर ये आर ये आर बिलकुल है symmetrical तो directly आप mirror symmetry method भी apply कर सकते हो बिलकुल कर सकते हो ठीक तो मैं वह करने जा रहा हूं मालों मैंने आसेंकि कुछ बैटरी लगा दी की थिक है ऐसे लग के बाओट बैटरीने कुछ ख्री फोड़ si कुछ पर्शन इस तरफ गया कुछ पर्शन इस तरफ कुछ पर्शन इस तरफ अब देख vegetablee कलेश्टरि ये है इसका ये सिम्मेट्रिकल रेजिस्टर में सेमड फ्लो किना चीरह यह थी तो स्मेट्री म rat एसमें करंट 12 होना चीह जिए ना चीह तो यह इसं इस ओ जाएक इसमें क्रण क्या वyas Deep इसमें क्रण परट्टमी बिल्गुल सिधा यांच जो इसमें upfront उ क्लोगा। तो एक तरह से देखो यहहां पे अब यहां पे करंत दो हिस्सों में जाएगा कुछ इस तरफ कुछ इस तरफ को इस में हो उना ची है । थीक ना, तो 10 प्लस 10 यही हो जाएगा, जो इसमें करेंट फ्लो भई इसमें हो गया, थीक न, तो इसका मतलब यहां पे भी यह बी डिसकनेक्टिड एक तरह से, थीक न, तो अब तो यह बिल्कुल नॉर्मल हो गयागा, यह दोनों सीरीज में हो गया, इनका सीरीज एक्वेले तो आर थीक है ना बिल्कुल सही है अब इस दोनों पैरलेल में हो गए तो इन दोनों का पैरलेल एक्विलेंट क्या हो जाएगा टू आर बाइथ री तो आर बाइथ री ठीक है और अब यह तिनों सीरीज में हो गए इन तीनों का शीरीज एक्विलेंट क्या हो जाएगा र प्लस आल टू हाज टू ह टू हाँ आर प्लस डू आर प्लास टू आर ऐथे यू दूनश compliant अब देखो इतरक इनका के रिजिस्टेंट्ट अब आउट एबी या भी सिमेलरली ऊपरकी जैसे बिल्कुल 8 cultivated आ जाएगा यह दोनों सिर्में वह इसके साथ में कि आत्रीम कि यह बितना ऐगा 8 rugby तिन अब यह सीरिज में इन दोनों सिरीज कि एकुलंक कितना हो गया 2R तो यह लगा दिया मैंने 2R अब यह तीनों पैर्लेल में हो गए इन तीनों का पैर्लेल एक्विलेंट वह मालों R1 होगा वो क्या हो जाएगा 1 by 2R प्लस 1 by 8R by 3 तो 3 उपर पहुंच गया प्लस 1 by 8R by 3 तीन उपर पहुंच गया तो यह कितना हो गया 6 by 8R दो तीया 6, दो चुके 8 तो यह हो गया 3 by 4R ठीक है तो 1 by R1 यह देखो कितना हो गया 4R प्लस 3 उणी 6, 6 प्लस 4, 10R by में 8R स्क्यार तो R1 आगा 8R by 10, दो चुके 8, 2, 5, 10, 4R by 5 आगा तो फाइनल इन तीनों के एक्विलेंट में एक बीके बाउट एक रजिस्टेंस लगा सकता हूं कितने का 4R by 5 तो यही तो है R एक्विलेंट अबाउट एब भी यूजिंग मिरर सिमेट्री मेथड 4R by 5 यूजिंग फोल्डिंग सिमेट्री मेथड 4R by 5 सेम आये हैं और आने बेचे थे ठीक है यह मेरा आंसर हो गया 4R by 5 तो अब देखो next numerical नुमेरिकल नंबर थार्ड अगेन एक और कॉंप्लेक्स सर्किट है रेजिस्टेंसित का ठीक है असके एक यह करके फिर ऐसे और फिर यह ऐसे ठीक है फिर ऐसे और यहां पर एक रिजिस्टेंस एक यहां पर एक यहां पर ठीक है और एक रिजिस्टेंस यह एक यह ठीक है न कुछ ऐसा गीवन है ठीक है यह बाड़ा इसके स्मेट्रिकल यह आ जाएगा ठीक है और एक रेजिस्टेंस यह एक यह और एक यह यह यहाँ पर इतने सारे रेजिस्टेंस गीवन है और सारे आइदेंटिकल रेजिस्टेंस है ठीक है यह 18 मेर संदनरा करें खीक है तो यह A point है यहाँ पे और यह B point है ठीक है तो A B के बाउट equivalent resistance find out करना है कैसे करें यह तो बड़ा complex circuit है नजर आ रहा है साफ कोई series parallel कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो अब देखो क्या यहाँ पे folding symmetry exist कर रही है इस A B line के बाउट क्या यह circuit symmetrical है जैसा उपर वैसा निच्छे देखो बिल्कुल है इस R का यह R इसका symmetrical resistance यह इसका यह इसका यह इसका यह इसका यह इसका यह बिल्कुल है folding symmetry method मैं यहाँ पे बिल्कुल apply कर सकता हूँ ठीक है चलो अब apply करो folding symmetry method तो folding symmetry method कि इसके ओपर based होता है it is based on marking same potential on symmetrical branches तो देखो इसका symmetrical register यह है इसका यह है इसका यह है इसका यह है इसका यह इसका यह इसका यह ठीक है तो माल लो यह c point है तो यह भी क्या हो जाएगा c हो जाएगा due to folding symmetry और अगर यह d point है तो यह भी क्या हो जाएगा d ठीक है और माल लो यह e point है और यह f और यह माल लो g है ठीक है तो अब देखो यह resistance r ac क्रोस यह भी ac क्रोस और यह इसका symmetrical resistance भी है rr तो सबसे पहले क्या करना होता है यह ab line draw कर लो और ab line के along जो resistances है ना उनको सिधा बना लो एक, दो, तीन, चार resistance है ठीक है यह a point, यह b point और यह e point है और यह f और यह g ठीक है ना ab line पे जो resistance है वो मैंने बना लिये एक, दो, तीन, चार बना लिये ना, अब देखो यह ack cross, यह भी ack cross तो दोनों parallel में होगे एक तरह से तो इन दोनों का parallel equivalent क्या आएगा r और r का, r by 2 निच्चे वाले का भूल जाओ और इसकी जंगा r by 2 लगा दो अब देखो, यह रजिस्टेंस cdk cross, यह भी cdk cross, तो एक तरह से इसका स्मेट्रिकल रजिस्टेंस यह है, तो एक तरह से यह वाला और यह वाला दोनों parallel में हो गए, ठीक है ना, तो इन दोनों का parallel equivalent r और r का, r by 2 आ जाएगा, ठीक है। क्या जाएगा, r by 2, ऐसे करके, ठीक है, और यह point हो जाएगा d, ठीक है ना, अब देखो, यह idk cross और यह b, idk cross, तो यह दोनों parallel में हो गए, r और r का parallel equivalent क्या जाएगा, r by 2, और वो idk पे लग जाएगा, r by 2, यह लग जा, ठीक है, तो अब देखो, यह resistance और यह resistance, यह दोनों symmetrical है, df, df, तो parallel, r और r का parallel, r by 2 हो जाएगा, तो इन दोनों के equivalent लग जाएगा, यहाँ पे, df पे, r by 2 का, ठीक है, तो अब आओ इस पे, यह dgk cross, यह भी dgk cross, सभी बात है, r और r का parallel equivalent क्या जाएगा, r by 2, और वो dgk cross लग जाएगा, dgk cross, r by 2, ठीक है, तो अब देखो, यह bck cross, यह भी bck cross, यह इसका symmetrical resistance भी है, तो दोनों parallel में होगे, bc, bc, तो इन दोनों का parallel equivalent r और r का कितना हो जाएगा, r by 2, और वो bck cross लग जाएगा, यह लग गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है ना, तो अब देखो, क्या अब यह simple बन गया, simple तो अब भी भी नहीं बना है, ठीक है ना, simple तो यह अब भी नहीं बना है, तो यहाँ पर भी देखना पड़ेगा, कुछ symmetry और लग रही हो, जैसे कि mirror symmetry, folding तो लग नहीं सकती है, अब फिर से, क्योंकि a, b के निच्चे तो कोई circuit बचा ही नहीं, उपर उपर है, तो अब देखो, क्या है, यहाँ पर mirror symmetry लग सकती है, यह बी लाइन के perpendicular line यह होगी, क्या इसके left में देशा circuit है, वैसा ही right में है, बिल्कुल है, r by 2, r by 2, e r by 2, e r by 2, e r, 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 e s symmetrical registers गिना हैं मैंने, ठीक है, तो mirror symmetry मैं यहाँ पर apply करने जा रहा हूं, ठीक है, बीच में, तो देखो, मैं यहाँ पर ऐसे कोई battery लगाई है, ऐसे करके, वो current चोटेगी, यहाँ पर 200 में जाएगा, वो current, ठीक है, जो इस register में current वही, इसमें follow करना चीए, तो एक तरह से यह current ऐसे सिद्धा जाएगा, यह तो इसमें current flow किया है, वही इसमें करना चीए, और जो इसमें किया है, वही इसमें करना चीए, इसमें यह current flow किया है, तो यह यहाँ पर ऐसे सिद्धा जाएगा, ठीक है, और जो इसमें flow किया, वही इसमें करना चीए, तो यह current का यह part ऐसे सिद्धा जाएगा, तो इस प्लस हुए थे ठीक है ना कि यह अटा दिया अब तो सिंपल बन गया कि यह आर यार सिरीज में हो गए सिरीज एक्विलेंट टू आर यह लगा दिया कि यह आरबाई टू आरबाई टू सिरीज में सिरीज एक्विलेंट आर यह लगा दिया, यह R और यह 2R पैरलल में होगे, इनका पैरलल एक्विलेंट कितना आ जाएगा, 2R by 3, यह लगा दिया, ठीक है, और अब यह तिनों सीरीज में होगे, सीरीज एक्विलेंट क्या हो जाएगा, R प्लस R, 2R प्लस 2R by 3, 3 दूनी 6 प्लस 2, 8R by 3, तो इन तिनों क जंगा एक लग जाएगा, कितने का, 8R by 3 का, यह और यह सीरीज में है, तो इन दोनों का सीरीज इक्विलेंट क्या हो जाएगा, R by 2 प्लस R by 2, R, ठीक है, यह लगा दिया, ठीक है, और यह क्या था, 8R by 3, ठीक है, और अब यह दोनों पैरलल में होगे, तो इन दोनों पैरलल एक्विलेंट क्या हो जाएगा, R, R इंटू में 8R by 3, बाई में R प्लस 8R by 3, मतलब 8R by 3, 3R plus 8R, 11R by 3, तो यह आगया, 8R by 11, इतना आएगा, ठीक है, तो यह भी के बाउट, फाइनली मैं क्यों एक रजिस्टेंस लगा सकता हूँ, कितना रजिस्टेंस का, 8R by 11 का, तो R इक्विलेंट अबाउट एभी फाइंट आउट करना था न, एभी के बाउट इक्विलेंट रजिस्टेंस, वो using folding symmetry method, यह कितना है, 8R by 11, यह मिरा answer भी हो जाएगा, ठीक है, तो अब देखो, क्या इसको हमें second method से, जो है मिरा mirror symmetry method, क्या उससे भी solve कर सकते हैं, उससे कोशिस करते हैं, तो सबसे पहले देखो, क्या यहाँ पे mirror symmetry में directly apply कर सकता हूँ, सबसे पहले यह देखो, AB line, AB line के perpendicular line यह हो जाएगे, क्या इस line के बाउट, यह circuit symmetrical है, जैसे left में वैसे right में, आर, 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 यह आर, यह आर, यह आर, यह आर, यह वड़ा आर, यह वड़ा आर, यह वड़ा आर, बिल्कुल symmetrical है, कोई doubt नहीं है, इसका symmetrical resistance यह हो गया, इसका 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 यह हो गया, mirror symmetry बिल्कुल directly apply कर सकते हैं, अब mirror symmetry किस base पे है, same current in symmetrical registers, मालो मैंने ऐसे करके, यहाँ पे एक battery लगा दी, ठीक है, बैटरी, ABK बाउट बैटरी करंट सोटेगी कुछ करंट इस तरफ जाएगा, कुछ इस तरफ, कुछ इस तरफ जो इसमें करंट फ्लो किया वह इसमें करना चीए तो यह जो करंट है न यह डारेक्टली ऐसे जाएगा करंट का यह पार्ट डारेक्टली ऐसे जाएगा क्योंकि जो इसमें क्रण्ट फ्लो किया वह इसमें करना चीए ठीक है इसमें कर गया ना यह डारेक्ली ऐसे गया यह पार्ट कर गया अब करन्ट के इस पार्ट की बात करो जो इसमें क्रण्ट फ्लो किया वह इसमें करना चीए इसके समेट्रिकल रेजिस्टर में तो देखो यहां पर यह तीन इसमें करना चीए तो यह ऐसे डारेक्ली ऐसे सिद्धा जाएगा करंट का ये पार्ट डारेक्ट लिए से सिद्धा जाएगा ठीक है और जो इसमें फ्लो किया है वह इसमें करना चीए करंट का ये पार्ट डारेक्ट लिए से ओके सिद्धा जाएगा और दिस प्लस दिस प्लस दिस यही तो करन्ट हो जाएगा इस रजिस्टर में इस के समेेटिरिकल रजिस्टर में यही करन्ट हो जाएगा तो एक तुमें भी कोई current flow नहीं हुआ तो इसको अटादो इसमें भी कोई current flow नहीं वा इसको भी अटादो आप तो सिंपल हो गया ठीक है न ये दोनों सीरीस में हो गये शिरीज इक्विलेंट आर प्लस आर कितना आगया 2R एक लगा दो कितने का 2R का अब ये दोनों सिरीज में हो गए सिरीज इक्विलेंट 2R ठीक है ये लगा दिया ये वाला और ये वाला सिरीज में हो गए सिरीज इक्विलेंट 2R ये लगा दिया ये वाला ये वाला सिरीज में हो गए सिरीज इक्विलेंट 2R ये लगा दिया ठीक है अब देखो ये तीन नों पैरलेल में हो गए इन तीन नों पैरलेल एक्विलेंट क्या आएगा मालों आर वन आएगा वन बाई आर वन इस इकल 2R plus 1 by 2R plus 1 by 2R तो यह आगया 3 by 2R तो R1 कितना आजाएगा 2R by 3 इन 3 होगा पैरलल एक्विलेंट कितना होजाएगा 2R by 3 ठीक है यह हो गया अब यह तिन नों सिरीज में हो गये सिरीज इक्विलेंट क्या हो जाएगा R plus R 2R 2R plus 2R by 3 तो 3 दूनी 6 प्लस 2 आठ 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 आर बै तीन हो गया यह ठीक है ओर यह दोनों सिरीज में इन दोनों का सिरीज इक्विलेंट आर प्लस आर 2R ठीक है यह हो गया 2R अब यह तिनों पैरलल में होगे इन तिनों का पैरलल क्या आएगा मालो आर 2 आइगा 1 by 2 is equal to 1 by 2 or plus 1 by 2 are parallel वढा यूज़ करें आवा ना formula plus 1 by 8 r by 3 तीन ऊपर पाउन्च गया1 भाइ 2 r plus 1 by 2 r ये क्या हो मतले簡र ये मतले से 1 by r ठीक है तो i f Lisa q. एक आर से एक आर कतम हो गया, तो 11 बाई मैं 8 आर, तो आर टू कितना आ गया, 8 आर बाई 11, तो एक तरह से इन तिनों के एक्विलेंट मैं एक लगा सकता हूं, 8 आर बाई 11 का, ठीक है, AB के बाउट फाइनली एक रजिस्टेंस पर आ गया मैं आठ आर्वाए ग्यारा यही इक्विलेंट रजिस्टेंस हो गया बाउट AB यूजिंग डारेक्टली मिरर सिमेट्री मेथड ही आया और यूजिंग फोलिंग सिमेट्री मेथड ही आया था सेम आना दोन्नो आने भीचिये मेथड अलग लग बले वह अंसर तो सेम आना चिये दोन्नो मेथड से तो AB के बाउट जो इक्विलेंट रजिस्टेंस फाइन्ट आउट करना था वो जो कॉंप्लेक्स सी प्रोब्लम लग रही थी काफी उसका कितना आया आठ आरवाए गया रहा थे कर दोन्नो मेथड से चाहिए वो फोल्डिंग सिमेट्री मेथड हो या मीरर सिमेट्री मेथड हो सेम आया और आना भीचिये था तब देखो आज का लाश्ट नुमेरिकल फॉर्थ इस फॉर्थ नुमेरिकल में देखो क्या गिवन है एक रेजिस्टेंस ऐसे एक ऐसे ऐसे करके और यहां पे यहां पे ठीक है एक यहां पे एक यहां पे और यहां पे ठीक है यह एए पॉइंट यह बी पॉइंट यह रेजिस्टेंस टू आर यह भी टू आर और यह फाइफ आर है और यह आर यह भी आर यह 4R यह भी 4R यह 3R यह पे आइदेंट्टीकल रेजिस्टेंस नहीं यह ठीक है तो AB के बाउट equivalent resistance find out करना R equivalent about AB तो find out करो क्या यहाँ पे कोई series parallel समझ में आ रहा कि आप series parallel apply कर दो मतलब simple सी क्या आप को यह problem नज़र आ रहे है simple सी problem नहीं आप directly series parallel apply कर ही नहीं सकते साब दिखाई दे रहा है तो अब आओ क्या यहाँ पे कोई symmetry बन रही है folding symmetry AB के ओपर जैसा सर्कीट हो वैसा ही निच्चा होना चाहिए निच्चे तो सर्कीट है निए AB line के निच्चे तो folding symmetry तो यहाँ पे है निए अब आओ mirror symmetry पे क्या यहाँ पे mirror symmetry है AB जो line होती है उसके perpendicular line बना लो यह होगी इस line के बाउट क्या इस तरफ जैसा सर्कीट है क्या उस तरफ वी वैसा ही है मतलब क्या इस line के बाउट ही यह circuit symmetrical है 2R, 2R RR 4R, 4R 3R, 3R बिल्कुल है तो mirror symmetry तो हम यहाँ पे लगा ही सकते हैं बिल्कुल डारेक्ट लिए apply कर सकते हैं mirror symmetry इसका symmetrical resistance यह इसका यह इसका यह इसका यह बिल्कुल apply कर सकते हैं तो जो mirror symmetry से इसको solve करते हैं मालों मैंने battery लगाई battery ने current सोड़ आ तो mirror symmetric इसको प्रबेश्ट होती है symmetrical resistances में same current flow करना चीए तो battery ने current सोड़ आ, कुछ इस तरफ गया, कुछ इस तरफ ठीक है यहाँ से भी 2 इसो में टूट आ, कुछ इस तरफ, कुछ इस तरफ जो इसमे current flow करेगा न यह वाड़ा wise में करना चीए, तो यह directly ऐसे सिद्धा जाएगा ठीक है जो इसमें flow किया, wise में करना चीए, तो यह directly current ऐसे सिद्धा जाएगा तो क्या इसमें कोई current flow हुआ, नहीं हुआ तो जो इसमें current flow किया है, 4R वाले में, wise में करना चीए, यह वाड़ा तो यह directly ऐसे सिदा जाएगा और देख सकते हो जो 3R में current flow हुआ न वो ही यहाँ पे इस 3R में हुआ है क्या this प्लस this यह नहीं हो जाएगा current बिल्कुल यह ऐसे सिदा गया है यह ऐसे सिदा गया तो जो इस 3R में flow हुआ वह इसमें कर गया तो यह आपस में जूड़े हुए नहीं है ठीक है ना तो इसको आप ऐसे बना सकते हो अब तो यह simple problem होगी बिल्कुल सही है यह दोनों series में होगे 2R, 2R का series equivalent क्या हो जाएगा 4R ठीक है ना यह हो गया 4R यह R और R यह series में होगे इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा 2R सही है ठीक है अब यह 4R और यह 2R parallel में होगे इनका parallel equivalent क्या आएगा 4R into में 2R मतलब 8R square बाए में 4R plus 2R 6R 1R से 1R खतम 248, 238, 4R by 3 आगया ठीक है इन दोनों का parallel equivalent है कितना 4R by 3 अब देखो यह 3 सीरीज में होगे 3R, 4R by 3 और 3R इन दोनों का series equivalent क्या है गा 3R plus 3R 6R प्लस 4R by 3 6, 18 प्लस 4, 22 22R by 3 आगया तो इन दोनों का series equivalent कितना आगया 22R by 3 अब देखो यह 4R, यह 4R सीरीज में इन दोनों का series equivalent क्या हो जाएगा 4R plus 4R, 8R ठीक है अब देखो फाइनली यह दोनों parallel में हो गए इन दोनों का parallel equivalent क्या हो जाएगा 22R by 3 इंटू में 8R 22R by 3 प्लस 8R तो 228, 116 116R by 3 ठीक है और 8 यह 24 24R plus 22R 34, 42, 42 42R by 3 आजाएगा ठीक है तो यह 3 से यह 3 खतम हो जाएगा 1R से एक R खतम हो गया तो 176R by 42 आजाएगा ठीक है ना तो देखो लोग कटता हो यह 2 से यह 23 पे 2 से यह 88 पे अब शायद यह नहीं कटेगा तो 188R by 23 का लगा सकता हूँ मैं इन दोनों के एक्विलेंट मतलब finally AB के बाउट में के वोल एक रेजिस्टर लगा सकता हूँ कितने रेजिस्टर्स का 188R by 23 का ठीक है यही तो निकालना था यह मेरा आंसर हो गया आर इक्विलेंट अबाउट AB finally AB के बाउट में एक रेजिस्टर लगा सकता हूँ कितने रेजिस्टर्स का 188R by 23 यह अंसर हो गया तो AB के बाउट जो इक्विलेंट रेजिस्टर्स फाइंड आउट करना था न वो कितना आया 188R by 23 ठीक है तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें